सो हेलो गाइस, मेरा नाम है Sajid Saifie and you are watching Technical Saifie. And guys, आज के इस वीडियो में हम OnePlus की तरफ से आने वाले OnePlus Bullets Wireless Z2 Magico Black का फुल रिव्यू करने वाले हैं। एंड इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि आपको OnePlus की तरफ से आने वाले इस Z2 neck band को बाई करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं इस नेक बैंड की बिल्ड क्वालिटी को लेकर। तो गाइस अगर इसकी बिल्ड क्वालिटी की बात की जाए तो इस नेक बैंड की जो बिल्ड क्वालिटी है, जैसा कि अभी आप देख रहे हैं, ये मुझे काफ़ी ज़्यादा कमाल की लगी। इसकी वायर की क्वालिटी की बात करें या फिर इसका जो बाकी का जो मटेरियल है, अगर आप किसी की भी अगर क्वालिटी की बात करें तो यहाँ क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा शानदार है और क्वालिटी को लेकर आपको किसी तरह का कोई इशू नहीं होगा। आप जब भी इस नेक बैंड को बाई करने की प्लानिंग बनाएं तो क्वालिटी में आप किसी तरह का बिल्कुल भी थिंकिंग ना करें और क्वालिटी को लेकर आपको कोई इशू नहीं होने वाला है। एंड फाइनली अभी हम बात करते हैं इसके फीचर्स के बारे में कि इस नेक बैंड के अंदर जो फीचर्स वगैरह दिए गए हैं वो मुझे कैसे लगे हुए हैं। दोस्तों अगर इसके अगर फीचर्स की बात की जाए, इस नेक बैंड के अंदर आपको फीचर्स थोड़े कम मिलने वाले हैं because इसके अंदर आपको एक्टिव नॉइस कैंसिलेशन का फीचर देखने को नहीं मिलता है। और अगर एलडैक की बात की जाए तो इसके अंदर आपको एलडैक कोडेक का सपोर्ट भी नहीं मिलता है, जिससे कि इसके अंदर आपको जो बेस वगैरह है वो थोड़ा कम सुनने को मिलेगा। खैर इसके Sound के बारे में अभी हम आगे बात करेंगे, फिलहाल अभी हम बात करते हैं फीचर्स के बारे में। और इस नेक बैंड के अंदर आपको एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट फीचर जो कि इस नेक बैंड के अंदर नहीं मिलने वाला है वो है स्विच डिवाइसेस का। इस नेक बैंड के अंदर काफ़ी लोगों का कहना यह है कि इसके अंदर स्विच डिवाइसेस का फीचर्स दिया है। खैर इस नेक बैंड के स्विच डिवाइसेस के फीचर्स की क्या हकीकत है उसके ऊपर ऑलरेडी मैं एक वीडियो बना चुका हूँ और उस वीडियो के अंदर मैंने अच्छे से आपको प्रैक्टिकल करके दिखाया है कि OnePlus के Z2 के अंदर जो स्विच डिवाइसेस का फीचर दिया है वो कैसे वर्क करता है और आप उसको किस तरह से यूज़ कर सकते हैं। आपको उस वीडियो का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप डायरेक्टली उस लिंक पर क्लिक करके उस वीडियो को देख सकते हैं और आप जान सकते हैं OnePlus की तरफ से आने वाले इस नेक बैंड के स्विच डिवाइसेस के फीचर्स की हकीकत। और आप यकीन मानिए उस वीडियो को देखने के बाद आपके काफ़ी सारे डाउट और भी ज़्यादा क्लियर हो जाएंगे। तो कुल मिला के यहाँ फीचर्स के मामले में ये नेक बैंड मुझे ज़्यादा कुछ खास नहीं लगा। इसके अंदर जो ड्राइवर वगैरह दिए गए हैं उनका साइज भी ज़्यादा कुछ खास नहीं है। एंड गाइस OnePlus के नेक बैंड के साथ आपको किसी तरह की कोई एप्लीकेशन प्ले स्टोर के ऊपर देखने को नहीं मिलती है, जिससे कि अगर आप इसको कस्टमाइज़ करना चाहें, इसके बटन को कस्टमाइज़ वगैरह करना चाहें तो आप वो काम भी इसके अंदर नहीं कर सकते हैं। खैर ये तो हुई इसके फीचर्स की बात। तो फीचर्स के मामले में तो ये बहुत ज़्यादा पीछे है। मैंने Realme के नेक बैंड और OnePlus के इस नेक बैंड का फुल कंपैरिजन किया है और उसके अंदर मैंने काफ़ी अच्छे से एक्सप्लेन किया है कि आपको जो OnePlus का ये नेक बैंड है इसके अंदर किस तरह के फीचर्स नहीं देखने को मिलते हैं और इसके सामने जो Realme का नेक बैंड है जो कि Realme Buds Wireless 2 है, इससे कितने ज़्यादा फीचर्स उसके अंदर दिए हैं। उस वीडियो को देखने के बाद भी आपके काफ़ी सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे और उस वीडियो का लिंक भी मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। चलिए अब फाइनली हम बात करते हैं इसकी Sound क्वालिटी के बारे में कि इसकी Sound क्वालिटी मुझे कैसी लगी। तो गाइस अगर मैं इन शॉर्ट में आपको बताऊं तो जो OnePlus का नेक बैंड है जो कि Z2 है, जो कि न्यू एडिशन है, मुझे इसकी Sound क्वालिटी ज़्यादा कुछ खास नहीं लगी। जबकि इससे पहले वाला जो वर्जन था, जो बेस एडिशन था, उसकी Sound क्वालिटी मुझे इस न्यू एडिशन के आगे थोड़ी सी बेटर लगी थी। लेकिन हाँ, उसकी भी Sound क्वालिटी इतनी ज़्यादा बेटर नहीं थी। अभी मेरे पास एक Realme का भी नेक बैंड है जो कि Realme Buds Wireless 2 है, उसकी Sound क्वालिटी इससे कहीं ज़्यादा मुझे बेटर लगी। अब मैं आपको बताता हूँ शॉर्टकट में कि इसकी जो Sound क्वालिटी है उसके अंदर मुझे क्या पसंद नहीं आया। तो गाइस इसके अंदर बेस जो है वो बहुत ज़्यादा ना के बराबर है। अगर आप एक बेस लवर हैं, आपको मूवीज़ देखने का बहुत ज़्यादा शौक है या फिर आपको बेस वाले सॉन्ग सुनने का बहुत ज़्यादा शौक है, अगर आपको पार्टी सॉन्ग सुनने का बहुत ज़्यादा शौक है, तब तो आप इस नेक बैंड से जितना दूर हो सके उतना दूर रहिए मेरे हिसाब से, because आपका जो मज़ा है वो ख़राब हो जाएगा जब भी आप इसके अंदर किसी तरह के कोई बेस सॉन्ग को प्ले करेंगे और आप जब सुनेंगे तो आपको बिल्कुल भी मज़ा नहीं आने वाला है। और ख़ास करके अगर आप हॉलीवुड की मूवी वगैरह देखते हैं तब तो आपको डेफिनेटली बिल्कुल भी मज़ा नहीं आएगा। तो Sound के मामले में ये एकदम मुझे एवरेज लगा। अगर आप एक बिगनर हैं, अगर आपने आज से पहले किसी अच्छी क्वालिटी का नेक बैंड यूज़ नहीं किया है या फिर हेडफोन यूज़ नहीं किया है, तब आप डेफिनेटली इसको बाई कर सकते हैं और आपको इसका जो Sound है वो पसंद आने वाला है, because इसका Sound जो है यार इतना भी बुरा नहीं है। लेकिन हाँ, अगर आप एक हैवी यूज़र हैं, आपको एक्सपीरियंस है डिफरेंट डिफरेंट नेक बैंड का या डिफरेंट डिफरेंट आपको ईयरफोन का या हेडफोन का, तब तो डेफिनेटली आपको इसका Sound बिल्कुल भी पसंद नहीं आएगा। तो Sound के मामले में मेरी तरफ से ये एवरेज है। एंड फाइनली अब बात करते हैं कॉलिंग के मामले में कि ये कॉलिंग के मामले में मुझे कैसा लगा। वेल, दोस्तों अगर कॉलिंग की बात की जाए तो कॉलिंग के मामले में ये मुझे एकदम परफेक्ट लगा। कॉलिंग को लेकर आपको किसी तरह का कोई इश्यू देखने को नहीं मिलेगा OnePlus के bullet wireless Z2 neck band के अंदर। चाहे फिर आप डिस्टेंस की बात करें, मैंने इसके अंदर काफ़ी डिस्टेंस से भी बात करके देखी। वैसे तो कंपनी क्लेम करती है कि 10 मीटर के दायरे में अगर आप इसको यूज़ करते हैं तो आपको कॉलिंग या फिर Sound में किसी तरह का कोई इशू नहीं होगा कनेक्टिविटी को लेकर। लेकिन मैंने 10 मिनट के दायरे से थोड़ी दूर जाकर भी देखा है तो यहाँ कनेक्टिविटी में मुझे किसी तरह का कोई इशू नहीं आया। अगर आप कॉलिंग पर बात करते हैं तो वैसे तो इसके अंदर आपको एक्टिव नॉइस कैंसिलेशन का फीचर नहीं दिया है, लेकिन ये बाहर का जो नॉइस होता है उसको ऑटोमेटिक कट कर देता है काफ़ी हद तक। और जो Sound की क्वालिटी होती है, जो सामने वाले की आवाज़ होती है, वो आपको काफ़ी प्रॉपर सुनाई देती है। और जब आप बोलते हैं तो आपकी जो आवाज़ होती है वो भी काफ़ी अच्छे से सामने वाले को सुनाई देती है। मैंने इसको काफ़ी दिनों से यूज़ कर रहा हूँ तो मुझे तो आज तक किसी ने कोई कंप्लेंट नहीं की कि सर आपकी आवाज़ नहीं आ रही या फिर आप थोड़ा ज़ोर से बोलिए। इस तरह की जो अक्सर हम बात करते हैं तो हमें सामने वाला कंप्लेंट करता है। इस नेक बैंड के साथ मुझे ऐसा कंप्लेंट आज तक किसी ने नहीं किया। तो कॉलिंग के मामले में मेरी तरफ से ये एकदम परफेक्ट है और कॉलिंग के मामले में आपको किसी तरह का कोई इशू नहीं होगा। अगर आपका पर्पज़ एक ऐसा नेक बैंड बाई करना है जिससे आप कॉलिंग कर सकें, सिर्फ कॉलिंग का ही आपका मेन पर्पज़ है, तो आप OnePlus के इस नेक बैंड की तरफ जा सकते हैं। एंड फाइनली दोस्तों अभी हम बात करते हैं बैटरी बैकअप के मामले में कि इसका जो बैटरी बैकअप है वो मुझे कैसा लगा। वेल दोस्तों, अगर आप OnePlus के इस नेक बैंड को 10 मिनट चार्ज करते हैं तो आपको लगभग 20 घंटे का बैटरी बैकअप मिलेगा, ऐसा कंपनी क्लेम करती है। लेकिन मैंने इसको खुद पर्सनली यूज़ करके देखा तो इसका जो बैटरी बैकअप है वो मुझे बहुत ज़्यादा शानदार लगा। अगर आप इसको एक बार फुल चार्ज कर लेते हैं तो इसका जो बैटरी बैकअप है आपको ईजिली 2 से 3 दिन चल जाएगा। अगर आप इसके अंदर सॉन्ग वगैरह या फिर मूवी वगैरह देखते हैं या सुनते हैं या फिर आप गेम वगैरह खेलते हैं तो आपको किसी तरह का कोई इश्यू नहीं होगा 2 से 3 दिन के लिए। अगर आप कॉलिंग कॉलिंग पर ही इसको यूज़ करते हैं तब तो आप इसको और भी ज़्यादा दिन यूज़ कर सकते हैं। कुल मिला के इन शॉर्ट में मुझे जो इसका बैटरी बैकअप है वो बहुत ज़्यादा शानदार लगा। और इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि इसका जो ड्राइवर है वो थोड़ा साइज़ में छोटा है और इसके अंदर जो बेस है वो भी कम है। और सबसे बड़ी बात तो ये है कि इसके अंदर आपको एक्टिव नॉइस कैंसिलेशन का फीचर नहीं दिया है और इसके अंदर आपको एल का भी सपोर्ट नहीं मिलता है। तो इसमें कुछ फीचर्स ऐसे हैं जो कि मिस हैं, जिससे Sound के अंदर तो थोड़ा बहुत कंप्रोमाइज़ किया है यहाँ OnePlus कंपनी ने, लेकिन यहाँ बैटरी बैकअप इसी वजह से इसका थोड़ा सा आपको एक्स्ट्रा देखने को मिलेगा बाकी के नेक बैंड के आगे। और कॉलिंग की जो क्वालिटी है वो भी आपको थोड़ी बेटर इसलिए मिलेगी क्योंकि इसके अंदर जो बेस है वो थोड़ा कम है। और अक्सर मैंने ये नोटिस किया है कि जिस ईयरफोन के अंदर या फिर जिस नेक बैंड के अंदर या फिर जिस टी डब्ल्यू एस के अंदर या फिर जिस हेडफोन के अंदर बेस थोड़ा कम होता है वहाँ हमें कॉलिंग थोड़ी सी बेटर मिलती है। Because calling के दौरान जो सामने वाले की आवाज़ हमारे कानों तक आती है या फिर हमारी जो आवाज़ जाती है वो थोड़ी सी क्रिस्टल एंड क्लियर होती है बेस कम होने की वजह से। अभी हमने क्या बात कर ली, बैटरी के बारे में बात कर लिया, Sound के बारे में बात कर लिया, कॉलिंग के बारे में बात कर लिया, बिल्ड क्वालिटी के बारे में बात कर लिया, और क्या होता है, हाँ गेमिंग के बारे में। एंड फाइनली दोस्तों अभी हम बात करते हैं गेमिंग रिव्यू के बारे में कि जो मेरा गेमिंग एक्सपीरियंस है OnePlus के इस Z2 के साथ वो कैसा रहा। तो दोस्तों अगर गेमिंग के अगर एक्सपीरियंस की बात की जाए तो गेमिंग का एक्सपीरियंस काफ़ी ज़्यादा सही रहा है। गेमिंग में भी आपको किसी तरह का कोई इशू नहीं होगा, तो आप डेफिनेटली गेमिंग के पर्पज़ से भी इस नेक बैंड को बाई कर सकते हैं। जो अगर आप इसके अंदर BGMI वगैरह जैसे गेम खेलते हैं तो जो एनिमी के फुट स्टेप वगैरह होते हैं वो काफ़ी आपको प्रॉपर लेफ्ट और राइट सुनने को मिलेंगे। आपको किसी तरह का कोई मिसलीडिंग या फिर मिसगाइड महसूस नहीं होगा, ऐसा आपको महसूस नहीं होगा कि जो एनिमी के Sound है वो लेफ्ट से आ रहे हैं और आपको महसूस ऐसा हो रहा है कि वो राइट से आ रहे हैं। तो ऐसा मिसलीडिंग वगैरह इसके अंदर आपको बिल्कुल भी फील नहीं होगा और आपको इसके अंदर एक प्रॉपर गाइड Sound की सुनने को मिलेगी गेमिंग के दौरान। तो आप गेमिंग के पर्पज़ से भी इस नेक बैंड को बाई कर सकते हैं, गेमिंग में भी ये एकदम परफेक्ट है। बस जैसा कि मैंने आपको बताया कि जो Sound क्वालिटी है वो मुझे इसकी थोड़ी सी नॉर्मल लगी, वो ज़्यादा कुछ खास नहीं लगी। तो इन शॉर्ट अगर मैं आपको बताऊं कि आपको ये बाई करना चाहिए या नहीं करना चाहिए तो मेरा जवाब ये है कि अगर आपका जो पर्पज़ है वो केवल कॉलिंग का है, आपका जो पर्पज़ है केवल बैटरी बैकअप को लेके है, आपका जो पर्पज़ है वो थोड़ा बहुत गेमिंग को लेकर है, तो आपको डेफिनेटली इसको बाई करना चाहिए। और अगर इसके प्राइस की बात की जाए तो लगभग दो हज़ार रुपये का इसका प्राइस है, लेकिन अगर आप इसको ऑफर में खरीदते हैं तो 1600 से लेकर 1700 के अप्रॉक्स आपको ये ईजिली मिल जाएगा। लेकिन मैंने अमेज़न से इसको 1650 रुपीज़ का बाई किया है और इसका जो बेस्ट बाई लिंक है मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। एंड फाइनली अभी बात करते हैं कि ये नेक बैंड किसको बाई नहीं करना चाहिए। वेल दोस्तों, अगर आपको सॉन्ग सुनने का बहुत ज़्यादा शौक है, खास करके अगर आपको पार्टी सॉन्ग सुनने का बहुत ज़्यादा शौक है, अगर आप एक बेस लवर हैं, आपको मूवीज़ देखने का बहुत ज़्यादा शौक है और आपको बेस से बहुत ज़्यादा प्यार है, तब तो मेरे भाई आपको इसे बिल्कुल भी बाई नहीं करना चाहिए, जैसा कि मैं आपको बता चुका हूँ क्यों। खैर दोस्तों, अभी आप मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको OnePlus की तरफ से आने वाला OnePlus Bullets Wireless Z2 neck band कैसा लगा, और खास करके आप ये भी कमेंट करके बताना कि आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी और जो मैंने इसका रिव्यू किया है वो कैसा लगा। तो खैर दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो के अंदर सिर्फ इतना ही था और मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए फिलहाल इस वीडियो को फिनिश करते हैं और मिलते हैं ठीक इसी तरह की एक और न्यू वीडियो के साथ।